ये एक फार्मूला है हमारे पास प्रूफ करने के लिए कि a to the power eight minus b to the power eight equals to a to the power four plus b to the power four into a square plus b square into a plus b into a minus b. ठीक है, अभी इसका लेफ्ट हैंड साइड इसको हम लोग दो तरह से प्रूफ करेंगे। एक में हम लोग एक दूसरे फार्मूले का यूज़ करेंगे, उसका इसको प्रूफ करेंगे। दूसरे में है हम लोग किसी फार्मूले का यूज़ नहीं करेंगे, फिर भी ये प्रूफ होगा। वो थोड़ा सा लेंदी होगा लेकिन वो भी प्रूफ होगा। अभी क्या है कि इसको कैसे प्रूफ करेंगे हम लोग, इसका लेफ्ट हैंड साइड देखो, a to the power eight minus b to the power eight. अब हमने इस तरह का कोई फार्मूला तो है नहीं, चाहे इस तरह का कोई फार्मूला पढ़ा नहीं जिसमें a to the power eight आए और b to the power eight आए, लेकिन हमने एक फार्मूला ऐसा जरूर पढ़ा है जिसमें a square minus b square वाला होता है, जिसका होता है a plus b into a minus b. इसको उस फॉर्म में लिखने के लिए हम लोग इसको लिख सकते हैं ए टू द पावर फोर का whole square minus b to the power four का होल स्क्वायर। ठीक है, ये जब पावर का पावर होता है तो वो मल्टीप्लाई हो जाता है, तो a to the power four into two eight हो जाएगा। तो हम लोग इस तरह से इसको लिख सकते हैं। अब देखो ये हमारे पास किस फॉर्म में है, a square minus b square के फॉर्म में है। डिफरेंस क्या है कि ए की जगह हमें a to the power four है और बी की जगह b to the power four है, लेकिन हम लोग कैलकुलेशन उसी तरह से करेंगे जिस तरह से फॉर्मूले में करते हैं। देखो क्या आता है, a minus a square minus b square का हम लोग जानते हैं ये होता है a square minus b square होता है a plus b into a minus b. ठीक है, यही होता है ना। इसी फॉर्म में हम लोग इसको लिख के देखते हैं क्या होता है। यदि हम लोग लिखेंगे a plus b into a minus b, तो ए की जगह पर है a to the power four plus b, b की जगह b to the power four, ठीक है, इंटू ए माइनस बी मतलब a to the power four minus b to the power four. ठीक है, अब एक टर्म जो चाहिए था वो टर्म तो हमारे पास आ गया। तो एक बार हमने ये वाला कैलकुलेशन किया तो एट को फोर पर ले आए। अब इसको क्या है कि सेम चीज़ अभी हम लोग इसमें करेंगे। इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, ये a to the power four plus b to the power four as it is रहेगा। इसको हम लोग लिख सकते हैं ए स्क्वायर का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का स्क्वायर। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, जैसे हमने इसको लिखा था उसी तरह से इसको लिख रहे हैं। अब यहाँ फिर से ये a square minus b square के फॉर्म में आ गया। हम लोग जब इसको ब्रेक करेंगे तो ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा, a plus b into a minus b. कहने का मतलब ए है यहाँ ए स्क्वायर, बी है बी स्क्वायर, तो a plus b into a minus b. ठीक है, अब देखो हमारे पास जो दूसरा टर्म चाहिए था वो भी आ गया। अब बचा हुआ है ये और ये दोनों, तो ये तो बहुत सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया, ये already a square minus b square के फॉर्म में है। उसी को हम लोग जब फैक्टराइज करेंगे ये हो जाएगा a to the power four plus b to the power four, ये दोनों ऐसी तरह रहेगा, और a square minus b square क्या होता है, a plus b into a minus b. ये वही चीज़ है जो यहाँ राइट हैंड साइड में दिया हुआ है, ठीक है। ये तो हमने एक फार्मूले का यूज़ करके इसको प्रूव कर दिया। अब हम लोग एक इसको एक दूसरे तरीके से प्रूव करेंगे जिसमें हम लोग किसी फार्मूले का हेल्प नहीं लेंगे, ठीक है। वो देखो कैसे होगा। इसका लेफ्ट हैंड साइड है a to the power eight minus b to the power eight. अब ये जिस फॉर्म में है इस फॉर्म में तो कुछ इसको एक्सपेंड करने के लिए या कॉन्टैक्ट करने के लिए है नहीं, तो जब भी ऐसा सिचुएशन आए तो हम लोग इसमें कुछ टर्म, एक्स्ट्रा टर्म इंट्रोड्यूस करते हैं, और जो भी टर्म हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं यदि प्लस में है तो माइनस में भी इसको कर देते हैं, और यदि माइनस में इंट्रोड्यूस किया तो प्लस में भी करते हैं, ताकि इसका जो, इसकी जो वैल्यू है वो चेंज ना हो। अब देखो हम लोग इसको जो टर्म इंट्रोड्यूस करेंगे उसमें थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत है। हमें चाहिए ये a to the power four, पहले हम लोग इसी पर ध्यान देते हैं कि a to the power four. अब सोचो कि ऐसा हम लोग कौन सा टर्म इसमें इंट्रोड्यूस करें कि जब हम लोग कुछ कॉमन लें तो हमारे पास a to the power four आए। तो हम लोग इसमें a to the power eight minus, पहले इसको इधर समझो, देखो ये a to the power eight है, ठीक है। इसमें यदि हम लोग एक टर्म यूज़ करते हैं a to the power four, ठीक है, तो क्या होगा यदि अब हम लोग इसमें यदि a to the power four common लेते हैं तो हमारे पास ये बचेगा a to the power four plus one. लेकिन हमें प्लस वन नहीं चाहिए, हमें b to the power four चाहिए। तो हम इसी में जो टर्म इंट्रोड्यूस कर रहे हैं उसमें b to the power four भी ऐड करते हैं। तो अब हमारे पास ये जो वन है ये b to the power four आ जाएगा। हमने इसमें a to the power four और b to the power four add किया। अब जब हम a to the power four common लेंगे तो यहाँ पर ए फोर बच जाएगा और यहाँ पर ये बाहर निकल गया तो बी फोर बच जाएगा, ठीक है। देखो हम लोग इसको कैसे लिखेंगे, a to the power eight plus a to the power four plus a to the power four plus, sorry plus नहीं है ये इंटू है, into b to the power four minus, उसके बाद ये आ गया बी एट। इसमें भी हमें वही काम करना है कि सोचो इसमें आखिर ऐसा हम लोग क्या टर्म इंट्रोड्यूस करें कि जब यहाँ a four plus b four आ रहा है तो इसमें भी कुछ ऐसा टर्म इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा कि सेम चीज़ इसमें भी कॉमन है। कैसे होगा, ये है minus b to the power eight, यदि इसमें हम लोग minus a sorry b four add करते हैं और उसके बाद जब हम लोग इसमें से माइनस बी फोर कॉमन लेंगे तो ये प्लस, ये माइनस चूँकि कॉमन आ गया दोनों प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा बी फोर प्लस वन। लेकिन हमें वन नहीं चाहिए, हमें तो चाहिए ए फोर, तो यहाँ भी हम लोग ए फोर साथ में इंट्रोड्यूस करेंगे तो ये हो जाएगा ए फोर। मतलब यहाँ कॉमन लेने के बाद a four plus b four आ रहा था, यहाँ भी a four plus b four ही आ रहा है, तो हम लोग इसमें ये वाला टर्म इंट्रोड्यूस करेंगे, ये हो जाएगा minus A to the power four into b to the power four. अब देखो हमने दो टर्म को यहाँ पे जब इंट्रोड्यूस किया तो यहाँ पर सॉरी यहाँ पर माइनस माइनस माइनस, यहाँ पे माइनस है, प्लस लेंगे, देखते हैं क्या होता है। ये माइनस में, सॉरी यहाँ वही तो कह रहे हैं, ये यहाँ पर हमने प्लस में इंट्रोड्यूस किया, ये माइनस नहीं है, ये प्लस में है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमने जो टर्म प्लस में इंट्रोड्यूस किया है इसमें भी कॉमन लेने के लिए हमने उसको माइनस में लगाना पड़ा, तो ये ऑलरेडी इसने तो एक दूसरे को कैंसिल कर दिया, तो हमारे पास बचा क्या, a to the power eight minus b to the power eight. मतलब इस इतना ऐड करने के बाद भी और सब्ट्रैक्ट करने के बाद भी ये जो एक्सप्रेशन है इसकी वैल्यू चेंज नहीं हुई। अब हम लोग इसमें और इसमें देखो कुछ कॉमन ले सकते हैं, कॉमन लेने के लिए तो ये सारा काम किया, तो कॉमन क्यों नहीं लेंगे, a to the power four common लेंगे तो यहाँ बच जाएगा a to the power four और ये इसमें बच जाएगा b to the power four minus, यहाँ पर हम लोग b to the power four minus common लेंगे, क्योंकि माइनस भी हमने बाहर कॉमन निकाला है तो सारे का साइन चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा b to the power four plus, ये माइनस से प्लस हो जाएगा, बी फोर निकल गया तो ए फोर ही रह गया, ठीक। अब हमारे पास क्या बच गया इस टर्म में और इस टर्म में, देखो यहाँ पर भी a plus four, sorry a four plus b four और यहाँ भी ए प्लस फोर प्लस, हम लोग इसको कॉमन लेते हैं, तो कॉमन लेंगे तो क्या आ जाएगा, a four plus b four into यहाँ क्या बच गया ए फोर और यहाँ बच गया माइनस बी फोर। जो हमें राइट हैंड साइड में चाहिए था उसमें से एक टर्म तो हमें मिल गया। जो काम हमने यहाँ किया था एट को फोर में कन्वर्ट करने के लिए, वही काम हम लोग अभी करेंगे फोर को अब टू में कन्वर्ट करने के लिए। तो यहाँ हमने a to the power four और b to the power four common add किया था क्योंकि एट पावर था, यहाँ फोर है तो हम लोग टू वाला ऐड करेंगे। देखो कैसे होगा, ये तो ऐसे ही रहेगा a a four into b four, इसको हम लोग लिखेंगे a to the power four plus में ऐड किया था तो ये a square plus b square हो जाएगा। यहाँ पर ए फोर बी फोर था, यहाँ क्योंकि यहाँ एट था, यहाँ हम लोग फोर है तो a a two into b two करेंगे, ये हो गया। उसके बाद माइनस बी फोर, ये वाला तो ऐसे ही रहेगा, और फिर इसको हम लोग माइनस में सेम चीज़ को करेंगे a square into b square add कर दो। इसकी वैल्यू हमने चेंज नहीं की क्योंकि जो यहाँ प्लस में है वही यहाँ माइनस में है, दोनों कैंसिल हो गया, तो हमारे पास a four minus b four ही बचा, ठीक है। अब इसमें देखो, इसमें और इसमें सेम चीज़ को रिपीट करना है, जैसे हमने यहाँ कॉमन लिया था, अब इसको तो ऐसे ही लिखते जाना है, a four plus b to the power four, close करो। अब देखो यहाँ पर जब हम लोग कॉमन लेंगे a square, a square common ले सकते हैं, तो ये हमारे पास बच गया ए स्क्वायर, यहाँ बच गया बी स्क्वायर, बंद करो इसको, ये माइनस का रहेगा। यहाँ पर जब हम लोग माइनस बी स्क्वायर कॉमन लेंगे तो यहाँ पर चूँकि माइनस भी कॉमन ले साइन सबका चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर, ये माइनस हो जाएगा प्लस, और यहाँ सिर्फ बच जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है। इसको भी बंद कर दो। अब आगे देखो, A to the power four plus b to the power four into इसमें और इसमें देखो दोनों में a plus a square plus b square common है, तो हम लोग a square plus b square को कॉमन ले लिया, तो हमारे पास बच गया ए स्क्वायर यहाँ और यहाँ माइनस बी स्क्वायर। ठीक है, हमारे पास दूसरा टर्म भी आ गया a square plus b square, उसके बाद हमारे पास बच गया a square minus b square, तो हम लोग इसको भी इसी तरह से ऐड करेंगे। हम लोग किसी, चूँकि हम लोग इसमें बिना किसी फॉर्मूले का यूज़ किया हुआ इसको सॉल्व कर रहे हैं, इसीलिए हम लोग एक स्टेप इसमें एक्स्ट्रा जाएंगे, नहीं तो a square minus b square का formula a plus b into a minus b होता है, लिख देते हो जाता है, लेकिन हमें फार्मूला यूज़ नहीं करना है, तो हम इसमें भी सेम काम करेंगे। ये होगा a to the power four plus b to the power four, ये तो इसी तरह रहेगा, ये हो जाएगा a square plus b square. यहाँ भी हम लोग वही काम करेंगे जिसमें किया था, चूँकि अब सिर्फ स्क्वायर है तो हम लोग सिंगल बिना स्क्वायर के ऐड करेंगे। A square plus a b add किया, उसके बाद माइनस बी स्क्वायर है, उसके बाद माइनस ए बी हमने इसमें और ऐड कर दिया, इसकी वैल्यू चेंज नहीं हुई। अभी देख लो, a to the power four plus b to the power four, ये इसी तरह रहेगा, a square plus b square भी इसी तरह रहेगा। अब यहाँ आओ, इस दोनों में और इस दोनों में जब ए कॉमन लोगे तो ये हो जाएगा ए प्लस बी, और यहाँ जब माइनस बी कॉमन लोगे तो ये हो जाएगा बी प्लस ए। ठीक है, इसको भी इनक्लोज कर दो। अब हमारे पास लास्ट जो स्टेप है उसमें इस दोनों को कॉमन ले लेना है, तो इस दोनों को जब हम लोग कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा a to the power four plus b to the power four, ये तो दोनों ऐसी इसी तरह रहेगा, a square plus b square. अब यहाँ पर क्या है सो देखो, ए प्लस बी दोनों में कॉमन है तो हमने ए प्लस बी बाहर निकाल लिया, बच क्या गया, यहाँ ए बच गया और यहाँ माइनस बी बच गया। ठीक है, ये हो गया राइट हैंड साइड हमारा प्रूफ। ये थोड़ा सा लेंदी हो गया इसीलिए क्योंकि इसमें हमने किसी भी फॉर्मूले का यूज़ नहीं किया। यदि आप फार्मूला यूज़ कर, एक्चुअली है क्या, इस तरह से कोई बनाता भी नहीं है, लेकिन जब आप इस तरह से प्रैक्टिस करोगे ना तो इस तरह के जितने भी कैलकुलेशंस हैं इसका जो कंसेप्ट है वो आपको इतना क्लियर हो जाएगा कि यदि आपको कहीं किसी एग्जाम में या कहीं भी कुछ नहीं भी याद है तो आप इजीली किसी भी फॉर्मूले को डिराइव कर सकते हो और उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो इसलिए प्रैक्टिस के लिए ये चीज़ करना बहुत ज़रूरी है और इसको आप लोग बार-बार करो, इससे आपका सारा कंसेप्ट क्लियर होगा और कहीं एग्जाम में यदि कुछ नहीं भी आता है फिर भी आप इसको बना के आप अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे।